दोस्तों आज हमें 7W के LED बल्ब का energy consumption निकालेंगे पर डेका सबसे पहले मैंने बिल उठाया और उसमें चेक करा कि मेरा monthly difference कितना आ रहा है जैसे मेरा difference 94 units का था इसलिए मैं 0 to 200 वाली category में लाइक करता हूँ और इसमें per unit का जो rate था वो 3 रुपे था अब copy by calculations करते हैं मैंने power consumption लिख लिए है बल्ब की जो की 7W थी अब सबसे पहले इसको 1000 से divide कर देते हैं और हमारे पास जो भी answer आया है वो हमें kilowatt में rating देगा इस बल्ब की अब मेरे को पता है कि यह बल्ब let us suppose that कि यह 5 गंटे चलता है दिन में तो अब इस answer को जो हमारा kilowatt में answer आया था उसको हमने simply 5 से multiply कर देना है और जो भी answer आयेगा जैसे answer आया 0.035 तो इसको हमें multiply करना है पर rate के unit से जैसे 3 रुपे per unit charge था तो अब मैं इसको 3 से multiply कर दूँगा तो per day का मुझे consumption मिल गया कि मतलब इतने पैसे खर्च होते इस बल्ब पे एक दिन में और अगर 30 दिन का निकालना है तो simply 30 या 30 से multiply कर देंगे धन्यवाद